Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ हेयर वॉश की वीडियो शेयर कर रही हूँ। मैंने अपनी बेटी को करवाया hair wash Himalaya gentle baby shampoo के साथ। बहुत अच्छा वाला शैम्पू है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ रिव्यू प्लस डेमो दोनों शेयर करूँगी। तो गाइज़ ये है Himalaya gentle baby shampoo. Local market store से आप इजीली इसे बाय कर सकते हैं। बहुत अच्छा वाला शैम्पू है। काफ़ी टाइम से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। इसके रिज़ल्ट बड़े अच्छे हैं। Gentle safe and researched shampoo है। इसमें किसी भी तरह के केमिकल, पैराबेन कुछ भी नहीं है। नाइन्टी रुपीज़ इसका प्राइस है एंड हंड्रेड एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। बहुत अच्छा लेदर करता है, बच्चों के बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर इसके यूज़ करते टाइम थोड़ा बहुत आइज़ में भी चला जाए तो कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो अगर आप अपने बच्चों के लिए कोई अच्छा शैम्पू ट्राई करना चाहते हैं तो आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो गाइज़ ये है मेरी बेटी सिमर, पाँच साल की मेरी बेटी है और काफ़ी टाइम से मैं यही शैम्पू इसको यूज़ कर रही हूँ। तकरीबन तीन तीन से चार साल हो चुके हैं मुझे ये वाला शैम्पू यूज़ करते हुए। इसके रिज़ल्ट बड़े अच्छे हैं, बच्चों के बालों पर किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो मैंने इसकी छोटी वाली बॉटल बाय की है, आप चाहे तो बड़ी भी ले सकते हैं। मैंने अपनी बेटी के बालों पे ऑयल लगाया हुआ है, तो दो बार मुझे इसे यूज़ करना पड़ता है। अगर बालों में ऑयल ना लगाओ तो एक बार में ही काफ़ी अच्छी झाग हो जाती है, बहुत अच्छा लेदर करता है। इसे यूज़ करते टाइम अगर थोड़ा बहुत आइज़ में भी चला जाए ना तो भी किसी भी तरह के कोई नुकसान नहीं है। इसमें कोई भी पैराबेन नहीं है, केमिकल फ्री शैम्पू है। हिमालय के सभी प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टफुल होते हैं। इसका फेस वॉश भी मैं यूज़ करती हूँ, उसके भी रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आप इसकी पूरी किट लोकल मार्केट स्टोर से बाय कर सकते हैं। अच्छे ऑफर्स में आपको ये सभी प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये शैम्पू कितना अच्छा लेदर कर रहा है, बच्चों के बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। किसी भी तरह का कोई भी नुकसान बालों में नहीं होता है। जब हम इसे फर्स्ट टाइम यूज़ करते हैं ना इस शैम्पू को, तो इससे बाल थोड़े थोड़े ड्राई हो जाते हैं, बट जब हम इसे रेगुलर यूज़ करने लग जाते हैं ना तो इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है। तो गाइस शैम्पू करने के बाद अब अच्छी तरह से मैं बालों में पानी डाल रही हूँ ताकि सारा शैम्पू बालों में से निकल जाए। आप चाहे तो ऑनलाइन भी ये शैम्पू मंगवा सकते हैं, आपको अच्छे डिस्काउंट पर मिल जाएगा। तो देखिए मैंने सिमर को हेयर वॉश करवा दिया है। हफ्ते में दो बार मैं सिमर को हेयर वॉश करवाती हूँ, समर एंड Winter दोनों में। और दो या तीन साल, तीन तकरीबन तीन सालों से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट अच्छे लगे हैं, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप अपने बच्चों को ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए। इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और बच्चों के लिए तो काफ़ी ज़्यादा सेफ़ शैम्पू है।
इससे मेरी बेटी के बाल भी काफ़ी ज़्यादा लंबे हुए हैं, उसके बालों की लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। तो देखिए, सिमर को मैंने हेयर वॉश करवा दिया और लास्ट में मैंने इस तरह से बन बना दिया। इसके बाद मुझे उसके बालों पर टावल ड्राइंग करनी है और फिर कॉम्बिंग करनी है। तो देखिए गाइस, सिमर के बालों में मैंने टावल ड्राइंग कर दी है। अब उसके बालों को मुझे नेचुरली एयर ड्राई होने देना है। किसी भी ड्रायर का मैं यूज़ नहीं करती हूँ। नेचुरली उसके बालों को मैं अच्छी तरह से सूखने देती हूँ। हमें अपने बच्चों के बालों को नेचुरली ही सूखने देना चाहिए, किसी भी ड्रायर का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो गाइज़, अब सिमर के बाल काफ़ी हद तक सूख चुके हैं, तो उसके बालों पर मैं कॉम्बिंग कर रही हूँ। अभी मैंने उसके बालों पर ऑयलिंग नहीं की है, उसके बालों में बिल्कुल भी टेंगल्स नहीं हैं। अच्छी तरह से मैंने उसके बालों पर कॉम्बिंग की है। सिमर के बालों की लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। इसका कारण यही है कि मैं उसके बालों की प्रॉपर केयर करती हूँ, शैम्पू, ऑयलिंग ये सभी टाइम पर करती हूँ, ब्रेड बनाकर रखती हूँ, टू टू ब्रेड्स मैं उसकी बनाकर रखती हूँ, जिससे उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो गए हैं। तो गाइज़, आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप हेयर से रिलेटेड कौन-कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे ज़रूर बताना। तो चलिए गाइज़, अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you.